डिसकार दोस्टों आपका सवागत है मेरे Channel HomeArt में जैसा कि मैं स्क्रापबुट सीरीज आपको बनाना सिखह हुए वीडियो में सबुद्डेर आज हम बनाना सीखेंगे स्टैंडिंग कार्ड इसके लिए हमने क्या कर रहा है यह 13.5 x 13.5 का एक चाट पेपर कटिंग किया है जिसके चारों कॉर्णर एकडम एक्डम रहेंगे 13.5 अब हम इसे क्या करेंगे दोनों साइट से इस तरीके से पोल्ड कर लेंगे यह देखिए इस तरीके से अब हम इसे मिट्स से कटिंग कर लेंगे एक कॉर्णर जो है वो काटना नहीं है बस आपको 20 से इस तरीके से कटिंग करना है अब हम क्या करेंगे यह वाले कॉर्णर पे ग्लू लगाएंगे और इसे इस तरीके से चिपका देंगे इक्वल सेट नहीं है जिससे के मारे पास यह देखिए तीन तरह का स्क्वायर रहा जाएगा अब हम क्या करेंगे यह बीच वाले पार्ट को फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ दवाते हुए इसएं एक क्वार्ड दे लेंगे यह देखिए इस तरीके से कि इस तरह की हमने तीन चाट पेपर लेने हैं सेम साइस का TV कंटींगalloणック का अब हम क्या करेंगunder यह मैंने पहले से एक बना के रखा है देखिए इस तरीके से बनेगा अब हमें सेम इसी साइज का हार्ट से कटिंग कर देंगे सेम साइज का हार्ट से जो है वह सीजर की हल्प से काट लेंगे हैं अब यह देखिए दोस्तों इस तरीके से हमें तीन हार्ट से रेडी करना है यह मैंने इस तरह की का पेपर लिया है जो मैं बीच में डालूंगी इसे भी हम सेम इसी तरीके से पोल्ड करके और हार्ट सेप कटिंग करके सेम बना लेंगे यह देखिए दोस्तों तीन हमारे रेडी अब हम क्या करेंगे यह फर्स्ट वाले के उपर ग्रू लगाएंगे और इससे इसके उपर चिपका देंगे सेम फिर इसके उपर ग्रू लगाएंगे और इससे इसके उपर चिपकारेंगे यह इस देखिए दोस्तों हमारा इसके यह तुपर शिपका देंगें अब हम क्या करेंगे इसे डेकोरेट करेंगे यह देखिए दोस्तों मैंने अपने स्टैंडिंग कार्ट को इस तरीके से डिजाइन किया है मैंने इसमें छोटे हार्ट फिर उसके छोटे हार्ट डाल के इसमें डिजाइन किया है उम्मीद करते हूं आपको अच्छा लगे आपको अच्छा लगे तो आप लाइक कीजिए और आने वाले मेरे वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यूपर